लोग हैं उनको मैं बताना चाहता हूँ कि जो अमिता बच्चन ने नानावटी हॉस्पिटल की तारीफ करते वक और डॉक्टरों की तारीफ करके वीडियो उन्होंने बनवाया उसके पीछे का हकीकत में आपको बताना चाहता हूँ अमिता बच्चन केवल एक कलाकार नहीं है वो एक इन्वेस्टर भी है रेडियंट ग्रूप जो नानावटी हॉस्पिटल का मालक है रेडियंट ग्रूप के जो शेर होल्डर है वो अमिता बच्चन है ये बोर्ड पे मेंबर भी है यानि बोर्ड मेंबर आप समझते होगे कि क पाली में अगर आपने देखा होगा कि अमिता बच्चन की जो वीडियो है वो नानावटी की तारीफ कर रही है और उस नानावटी हॉस्पिटल पर महाराश्टर सरकार यहां की प्रशासन महानगर पालिका ने जाच करके एफायर किया जिसमें सिद्ध हुआ है कि ये दस में स साथ से आठ पेशन को पॉजिटिव बताते हैं और उनको हॉस्पिटल में जबदस्ती रखते हैं और सत्रा से बीस लाग का बिल करते हैं जब ये जाच में पाया गया कि ये बिलिंग जो हो रहा है ये लूट मार कर रही है नानावटी के हॉस्पिटल लूट मार कर रही है और उन पर F.I.R. होता है section 188 और section 34, section 34 ये बोलता है criminal act done by several person याने भौत लोगों ने इसमें involved है, तो आपको बता देता हूँ, कोई भी hospital में कोई भी नई बिमारी आती तो उसका जो rate तय किया जाता है, जैसे COVID-19 आया है, इस बिमारी को लेके agenda बना गया कि हम hospital में किस तरह patient को लेंगे, किस तरह bad मुया कराएंगे, किस तरह हम charge करेंगे, तो एक agenda बना हुआ होगा, board members को agenda गया होगा, board meeting होगे, उस board meeting में अमिता बच्चन जो board member है, वो भी present होगे, उसमें तय किया जाता है कि isolation ward का charge कितना होगा, ICU ward, ICU में ventilator के साथ कितना charge लिया जाएगा, patient से, ICU बिना ventilator के से कितना charge लिया जाएगा, doctor का कितना charge लिया जाएगा, दवाईयों का कितना charge लिया जाएगा, तो ये board के meeting में तई होती है ये तई होने में जितने भी board के member present होते हैं चाहिए वीडियो conference के द्वारा हो या personal meeting होके तो आजकल तो द्वारा आपने देखा हुआ कि CMB हमारे video conferencing करते है तो video conference के द्वारा अमिता बच्चन भी board में present थे अगर हो बुलना चाहते board में नहीं present थे तो board meeting का जो minutes बनता है वो minutes की copy हर एक board members को जाता है कि हमने ये तई किया है कि कोई भी COVID का patient आएगा asymptomatic हो या symptomatic हो उसको हम 15 से 20 लाग का billing करेंगे तो आमिता बच्चन को ये minute की copy भी मिली है उनको आपत्ती करनी चाहे थी उनको object करना चाहे था क्योंकि ये company में जो भी board members है सिर्व एक ही board member है जो मुंबई में रहता है वो आमिता बच्चन आमिता बच्चन ने कोई आपत्ती नहीं की उन्होंने objection नहीं किया उन्होंने ये चीज को कबूल किया कि इन patients को लूटा जाए इनसे पैसा वसूला जाए क्योंकि पैसा जितना वसूलेंगे उतने shares के dividend आपको ज़्यादा मिलेंगे याने लोगों की बिमारी लोगों का ilaj लूट मार करके जो पैसा आएगा उसकी आमिता बच्चन कमा रहा है ये अपना गलत चीज को ढाकने के लिए वीडियो बनाया है आप समझिए अगर shares का value कम हो जाता है आमदनी कम हो जाता है ये कोई public limited company नहीं है ये limited by shares है इनके मालिक होते हैं तो जिस तरह आमिता बच्चन board member है investor है मालिक है इनको उसकी कमाई मिलती है ये हर एक patient को जो charge किया गया है उसकी कुछ न कुछ आमदनी इनको जाती है तो ये बहुत स्वार्ती आदमी है मैंने आज तक इनको मैं मुंबई में जन्मा हूँ मैंने आज तक अमिता बच्चन को दान करते हुए नहीं देखा ऐसे वक्त पे ऐसा वीडियो बनाना hospital की तारीफ करना आपको मालूम है उस hospital की आप जब तारीफ कर रहे हो तो आप प्रशासन को गलट ठेरा रहे हो दूसरा मैं खुद भोगता हूँ मेरा साला गुजरा है hospital के भार पौना घंटा यह जवान मेरा साला है अभी शेक से उमर में कम है 41 एर्स का है पौना घंटा मैं hospital के भार हाँ जोड के खड़ा रहता हूँ यह बोलता हूँ कि आप इसको admit करा लो अंदर से doctor gate के अंदर से doctor बोलता है कि आप काम करिए आप oxymeter लीजे अब thermometer लीजे आप जरा चेक करके वीडियो बना के हमको दिखाए कि उसका oxygen level कितना है उसका temperature कितना है अरे नालाई को हम doctor है क्या वो जाच हम लोग करते हैं ambulance में जाके और उनको दिखाते हैं पौना घंटा तक उन्होंने यहां से वाँ घुमाया patient को अंदर लिया नहीं और वीचारा मेरे सामने hospital में hospital के भार ambulance के अंदर उसने दम तोड़ दिया वो मुंबाई कर था वो गुजर गया मेरे आख के सामने ऐसे कितने यहां के local लोग गुजर गए हैं और यह नालाईक अमिता बच्चन वीडियो बना के तारिफ कर रहा है अरे तुने अभी तक जहला क्या है तुने खोया क्या है तुने कुछ ने खोया और हमारे लोगों के मरने पर उसकी कमाई तु खा रहा है hospital से जो लोग इलाज करके भार आ रहे हैं 15 लाग 17 लाग दे रहे वो तु कमाई खा रहा है यह जो वीडियो अमिता बच्चन ने बनाया यह स्वार्ती आदमी है आपको इपता दू अमिता बच्चन एनारा है NRI समझता है NRI याने non-resident Indian इसको तो शरम आता है अपने आपको इंडियन बोलते वे यह अपने को non-resident Indian बोलता है इसको 2014 में NRI of the year का एवार्ड मिला है उसका वीडियो में आपको बेज दूँगा यह NRI है यह जितना भावक में बात करता है यह ढखोसले हैं इसके यह Tewter के पैसे लेते, Tewood करेंगे ना तो उसका पैसा 15 लग लेते है आपको इस वक ऐसे वीडियो नहीं बनाना चाहिए था आपको शरम आनी चाहिए कि आपको इस तरह वीडियो नहीं बनाना चाहिए था आप सबके नजर में गिर गए हो और यह आदमी सिर्फ स्वारती है यह अपना परिवार हम दो हमारे दो बस इसके सिवा इसको कुछ नहीं समझता है